हम जो तिरलिंके दारनाथ की कफा सुनाते हैं पावन कफा सुनाते हैं भोले नाथ के दार नाथ में कैसे आते हैं हम कथा सुनाते हैं येशु के जो तिर लिंग करे महमाया को भन प्रम्हाजी के मानस पुत्र भक्तों धर्म हुए दक्षे प्रजापती की कन्या से फिर है विवाह किये तक्षे प्रजापती की कन्या का कहे मूर्तीना नर और नारायन नामक फिर पाई दो संता धर्म के घर में फिर तो खुशिया खुशिया ही छाई ते जिवान आतियंत थे दोनों नर नारायन भाई कहते है थे नर नारायन खुद विश्नु अवतार आये वो रिसियों के रूप में अपने धर्म प्रजाप बचपन में ही तप करने बद्री बन जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भोले नाथ के दारे नाथ में कैसे आते हैं हम कथा सुनाते हैं ये शिव के जोतर लिंग कर मोहमाया को भन ये शिव के जोतर लिंग कर मोहमाया को भन दोनों भाई स्यू संभू की करने लगे भगती दोनों में ही तप करने की थी एक्छा शक्ती बद्रीवन में जाकर दोनों करने लगे तप घोर इंद्र देव का धान गया फिर उन दोनों की हो सोचा इंद्र देवने ऐसे कोन तपस भी है सुभक्तों के बचपन से ही बन गए छवी ये है ऐसे ही जो रहेंगे ये अपनी भक्ती में ली एक दिन सिंहासन मेरा आवश्य लेंगे छीन उनके तपको इंद्र देव भंग करना चाहते हैं पावन कथा सुनाते हैं भोले नाथ के दार नाथ में कैसे आते हैं हम कथा सुनाते हैं ये शुन के जो तिर लिंग कर मुहमाया को भंग ये शुन के जो तिर लिंग कर मुहमाया को भंग काम देव को इंद्र देव ने फिर है बुलवाया अपना प्रयोजन काम देव को फिर है समझाया धर्ती पर तुम जाओ लेकर अपसराओ को संग नर नारायड का तप तुम्हे जाकर करना है भंग काम देव ने इंद्र देव की अज्ञा है मानी नर और नारायड का तप भंग करने को ठानी लगे दिखाने काम देव फिर अपनी लीलाए नाच रही है उनके संग में कितनी अपसराओ नर नारायड का तप भंग वो करना पाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भोले नाथ के दार नाथ में कैसे आते हैं हम कथा सुनाते हैं येशू के जो तिर लिंग कर मुह माया को भंग येशू के जो तिर लिंग कर मुह माया को भंग काम देव भी तप भंग उनका जब करना पाएं इंद्र देव फिर नर नारायड के सनमुख आएं बोले के जो भूल हुई उस छमा आप करना जान सकाना आपको मैं चाहा तप भंग करना आप धर्म के पुत्र है खुद नारायड के स्वैरूक भूल के कारण जान सकाना मैं तो आप करो इंद्र देव की भूल को है नारायड ने माफ कीए माफी मांग के इंद्र देव भी स्वर्ग को लोट गए भोले की भक्ती में फिर दोनों लग जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भोले नाथ के दारे नाथ में कैसे आते हैं हम कथा सुनाते हैं ये शिन के जो तिरलिंग कर मुहमाया को भं ये शिंके जो तिर लिंग करे मोहमाया को बन भोले नाथ उनकी भक्ती से हुए बड़े प्रैसन कहने लग भोले के मागो कोई भी वर्दान बोले जो तिर लिंग के रूप में यहां बिराजो आज जो तिर लिंग के रूप में भोले रहे हैं यहां बिराज जो तिर लिंग के रूप में जाना जाता है ये याज नर नारायड ने भोले का किया घोर तप है परवत रूप में नर नारायड यहां आज तक है प्रिसब रूप में आज भी भोले यहां पी आते हैं पावन कथा सुनाते हैं भोले नाथ के दार नाथ में कैसे आते हैं हम कथा सुनाते हैं ये शुखे जो तिर लिंग करे मोहमाया को हम रूप बैल का भोले ने लिया कैसे अपना बना महभारत के समय के भगतों ये है एक कथा कौरों और पंडों में जब भारी युद्ध हुआ पंडों ने तो सभी कौरों को है हरा दिया धर्म युद्ध है जात कहां ये धर्म की विजय हुई पांचों पंडों ने किन्तु भाईयों की हत्या की पाप लगा हत्या काखे से मुक्त हुआ जाए भोले नाथ की शरन में पांचों पंडों है आए किन्तु भोले उन्हे न दर्शन देना चाहते हैं पावन कथा सुनाते हैं बोले नाथ के दार नाथ में कैसे आते हैं हम कथा सुनाते हैं ये शिन के जो तिर लिंग करे मोहमाया को भन ये शिन के जो तिर लिंग करे मोहमाया को भन भोले नाथ तो पंडों से हैं ऐसे रुष्ट हुए पाँचों पंडों में से किसी को दर्शन नहीं दिये भोले नाथ की कृपा बहतों चाहते थे पानी भोले के दर्शन करने की मन में थी ठानी भोले नाथ को आ करके काशी में मनाए हैं किन्तू रूठ के भोले बद्रीनाथ में आए है बद्रीनाथ में आकर वो तो बैठे ध्यान लगाए उनसे रूठ के भोले है के दारनाथ में आए किन्तू पांडों उनके पीछे पीछे आते है पावन कथा सुनाते है बोले नाथ के दारे नाथ में कैसे आते हैं हम कथा सुनाते हैं ये शुन के जोतर लिंग करे मुहमाया को बन के दारे नाथ में आ करके किया फिर तो नहोंने ध्यान किन्तू भोले वहां से भी हो गए हैं अंतर ध्यान एक बैल का रूप दिया भोले ने अपना बनाए चरने के लिए कई कई पसुों के बीच में आए जान गए थे बंडों पर पहचान न पाते हैं अपने कद को उचा फिर तो भीम बढ़ाते हैं अपनी टांगों के नीचे से पशू को दिया गुजार बोले नीचे आने को पर नहीं हुए तैया यहीं है भोले नाथ भीम पहचान ही जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भोले नाथ के दार नाथ में कैसे आते हैं हम कथा सुनाते हैं ये सुके जो तिर लिंग कर मुहमाया को भन ये सुके जो तिर लिंग कर मुहमाया को भन बैल रूपी भोले को पकड़ने भीम जो आने लगें भोले नाथ तो धरती के हैं बीच समाने लगें पीठ पकड़के भीम ने उपर उठाना चाहा है किन्तु पीठ का भाग है बस हाथों में आया है इक्छा शक्ति से उनकी भोले हो गए प्रैसन पाचों ही पंड़ों को दे दिये साख्छा दर्शन पाप मुक्त कर दिये सभी और दिया स्वर्ग का रास्ता प्रिसब रूपी पीठ को आज भी यहां है पूजा जाता जो तिरलिंग के दारनाथ इस लोग बुलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं बोले नाथ के दारनाथ में कैसे आते हैं हम कथा सुनाते हैं ये सुके जो तिरलिंग कर मुहमाया को हम ये सुके जो तिरलिंग कर मुहमाया को हम बैल की पीठ के जैसा है जो तिरलिंग का आकार दर्शन मात्र से भक्तों के सपने होते साकार पाप मुक्त यहां आकर सारे प्राडी हो जाएं एक बार के दारनाथ मंदिर में जो आएं हंस राजरल हन भी जाता है दर्शन करने था महिलेते हाथ है भोले लगे जो हम गिरने के दारनाथ की महिमा वर्णन कर ताडी अशपान फोज सुरेस कभोले नाथ है रखते सदा ख्या अग्यानी को भी ग्यानी तो आप बनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं बोले नाथ के दारनाथ में कैसे आते हैं हम कथा सुनाते हैं ये शिव के जो तिर लिंग कर मोहमाया को भन ये शिव के जो तिर लिंग कर मोहमाया को भन